Hello friends, welcome to Shree Commerce Classes. मेरा नाम नीलेश रंजन है और ये Accounting For Share Capital का चौथा वीडियो है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Calls in Arrear और Calls in Advance के अकाउंटिंग ट्रीटमेंट के बारे में। तो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट के बारे में पढ़ने से पहले हमको ये पता होना चाहिए कि Calls in Arrear और Calls in Advance होते क्या हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Calls in Arrear की। Calls in Arrear क्या होता है? Calls in Arrear का मतलब होता है बकाया याचना। बकाया याचना यानी कि जो पैसा हमारा बाकी रह गया। तो मैंने आपको इससे पहले वाले वीडियो में ये बताया था कि Calls in Arrear क्या होता है, ठीक है। अब कंपनी अपने अंशों को दो तरह से निर्गमित करती है। दो तरह से मतलब एक कि जिसमें कंपनी अंशों पर जो पूरा पैसा होता है वो एक साथ मांग लेती है, और एक जब अंशों का पैसा कंपनी अलग-अलग भागों में मांगती है, तीन चार कॉल करती है उसके लिए, जिसमें एप्लीकेशन आता है, अलॉटमेंट आता है, फर्स्ट कॉल आता है, सेकेंड कॉल आ सकता है, ये कम या ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। तो एक जब पूरा पैसा इकट्ठा मांग ले रही है और एक किश्तों में मांग रही है। तो पूरा पैसा जब इकट्ठा मांग ले रही है कंपनी और उसको मिल जा रहा है तभी कंपनी शेयर देती है। तो यहाँ पर तो Calls in Arrear की बात हो ही नहीं सकती है, क्योंकि जब तक पूरा पैसा हमको मिलेगा नहीं तब तक हम शेयर देंगे नहीं, तो यहाँ पर Calls in Arrear नहीं होगा। लेकिन जब कंपनी किश्तों में पैसा मांगती है और शेयर होल्डर्स ने एक कॉल या दो कॉल का पैसा चुका दिया और तीसरे कॉल का पैसा नहीं चुकाया, यानी कि अलग-अलग जो किस्त होते हैं उसमें से किसी किस्त का पैसा उसने मना कर दिया या नहीं दिया किसी भी कारणवश, तो उस सिचुएशन में वो जो पैसा हमको नहीं मिला है वो Calls in Arrear कहलाता है, ठीक है। अब Calls in Arrear क्या हो गया? तो जब कंपनी के द्वारा किसी भी याचना की मांग की जाती है और उस याचना का भुगतान किसी अंशधारी द्वारा नहीं किया जाता है तो उसे बकाया याचना कहते हैं, यानी कि Calls in Arrear कहते हैं। When a shareholder does not pay the call amount due within a specified time, it is called calls in arrear. मतलब क्या है, जब कोई अंशधारी मांगी गई याचना का भुगतान निर्धारित अवधि में नहीं करता है तो उसे Calls in Arrear कहते हैं। अब Calls in Arrear से होगा क्या?
हमने पैसा मांगा और उतना पैसा हमको नहीं मिला तो ये हमारा पेड अप कैपिटल कम कर देता है, ठीक है। तो इसको हम बैलेंस शीट में भी दिखाते हैं पेड अप कैपिटल को कम करके। अब मैंने आपको पीछे वाले वीडियो में बताया था, जब हम बैलेंस शीट में शेयर कैपिटल को दिखाते हैं तो दो तरह से हम सब्सक्राइब कैपिटल को दिखाते हैं, एक subscribed and fully paid up और दूसरा था subscribe but not fully paid up. तो subscribed and fully paid up का कंडीशन ये था कि हमने पूरा पैसा मांग लिया और हमको पूरा पैसा मिल गया, तब हम subscribed and fully paid up में दिखाते थे। और subscribed but not fully paid up में किसको दिखाते थे? तो जब हमने पूरा पैसा या तो नहीं मांगा है या हमने मांगा बट हमको नहीं मिला, ये दो, या तो हमने मांगा ही नहीं तो भी दिखा देंगे इसको not fully paid up में, और दूसरा कि हमने मांगा बट हमको मिला नहीं, तो उस सिचुएशन में भी हम subscribed but not fully paid up में दिखाते थे और उस अमाउंट में से यही Calls in Arrear घटाकर हमको दिखाना होता है, ठीक है। तो इसकी अकाउंटिंग कैसे करते हैं अब हम उसके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो Calls in Arrear को दो तरह से खातों में दिखाया जा सकता है, ठीक। एक, जब Calls in Arrear अकाउंट खोलेंगे और दूसरा जब Calls in Arrear अकाउंट नहीं खोलेंगे। तो इसमें Calls in Arrear अकाउंट नहीं खोला गया है और इसमें Calls in Arrear अकाउंट खोला गया है, तो हम करेंगे क्या इनमें? तो Journal Entry की जाती है अगर Calls in Arrear अकाउंट नहीं खोला गया है। तो आपको एक बात हमेशा ध्यान रखना है कि Calls in Arrear की जो एंट्री होती है वो हमेशा बैंक वाले एंट्री के साथ होती है, रिसिप्ट वाले एंट्री के साथ होती है, ड्यू वाले के साथ नहीं। क्यों? क्योंकि ड्यू की एंट्री पहले होगी, हम पहले पैसा मांगेंगे तभी तो बाद में हमको हो सकता है पैसा मिले या न मिले। तो ड्यू वाले एंट्री के साथ में आपको Calls in Arrear की एंट्री नहीं करनी है। तो यहां पर कोई भी कॉल ले लीजिए। अच्छा, एक और बात है कि Calls in Arrear कभी भी शेयर एप्लीकेशन के साथ नहीं होगा, क्योंकि एप्लीकेशन पे जब तक हमको पूरा पैसा नहीं मिलेगा तब तक हम शेयर देंगे ही नहीं, और जिसको हम शेयर देंगे ही नहीं उस पे कैसा Calls in Arrear. तो इसीलिए एप्लीकेशन पे कभी भी Calls in Arrear नहीं होता है। Calls in Arrear अलॉटमेंट पे हो सकता है, फर्स्ट कॉल पे हो सकता है, सेकंड कॉल पे हो सकता है, एप्लीकेशन पे नहीं होगा। तो यहाँ पे हम एप्लीकेशन को छोड़ के बात करेंगे। ड्यू की एंट्री कर रहे हैं तो ड्यू की एंट्री हो सकता है। शेयर अगर अलॉटमेंट की बात करें तो शेयर अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट, यहाँ पे फर्स्ट कॉल भी लिख सकते हैं टू शेयर कैपिटल, ये ड्यू करवा लिया हमने, एंट्री ड्यू हो गया। और यहाँ पे अकाउंट मेंटेन्ड नहीं है, इसीलिए जब हमको पैसा मिलेगा तो हम Calls in Arrear नहीं लिखेंगे और उसकी जगह सीधे bank account debit to शेयर अलॉटमेंट लिख देंगे। मतलब क्या हो गया कि आपको एंट्री उसी तरह से है जैसे पहले करते थे, लेकिन होगा क्या कि ड्यू में यहां पर आप फुल अमाउंट लिखेंगे, यानी कि पूरा का पूरा पैसा मांगेंगे। अगर हमने एक लाख अंशों पर तीन रुपए के हिसाब से पैसा मांगा है तो यहां पर तीन लाख और तीन लाख चढ़ा देंगे। लेकिन अब हमको पैसा मिलेगा नहीं, तो हो सकता है एक लाख शेयर पे ना पांच हजार शेयर पे हमको पैसा नहीं मिला, पंचानवे हजार पे मिल गया। टोटल हमने एक लाख पे मांगा था, उसमें से पंचानवे हजार पे मिल गया और पांच हजार पे नहीं मिला। तो यहां पर तो तीन लाख तीन लाख आ जाएगा क्योंकि एक लाख गुने तीन, लेकिन यहां पर आप फुल अमाउंट नहीं लिखेंगे, जो टोटल अमाउंट मांगा गया है उसमें से आप Calls in Arrear घटा के दिखाएंगे यहां पर। मतलब क्या हो गया कि पांच हजार शेयर पे हमको पैसा नहीं मिला है, तो यहां तो हमने तीन लाख तीन लाख दिखा दिया। अब पांच हजार शेयर पे हमको पैसा नहीं मिला तो तीन रुपए के हिसाब से नहीं मिला तो पंद्रह हजार नहीं मिला, तो दो लाख पचासी हजार यहां जाएगा, दो लाख पचासी हजार यहां जाएगा, बात खत्म। यहां पे और कुछ भी आपको नहीं करना है। तो ड्यू की एंट्री पूरे अमाउंट पे होगी, टोटल अमाउंट पे, और जो रिसिप्ट की एंट्री होगी उसमें से Calls in Arrear घटाकर आपको लिख देना है। एंट्री सेम है, एंट्री में कुछ भी बदलाव नहीं हुआ है, लेकिन यहां पर थोड़ा बदलाव हो जाएगा। ड्यू का एंट्री तो इसमें भी सेम होगा, एकदम सेम, कोई भी अंतर नहीं है, इसलिए मैंने सेम लिख दिया है कि share allotment to share capital है, वही इधर भी आ जाएगा। अच्छा ये भी है, अगर यहां पे फर्स्ट कॉल या फाइनल कॉल होता तो हम वो लिख देते हैं। जिस भी कॉल पे याचना का पैसा नहीं मिलेगा उसका नाम लिखेंगे यहाँ पे। हो सकता है फर्स्ट कॉल पे नहीं मिला तो यहाँ पर लिखेंगे share first call account debit to share capital account. हो सकता है हमको फाइनल कॉल पे पैसा नहीं मिला तो हम यहाँ पर लिखेंगे share final call account debit to share capital account. ठीक है, तो इस तरह से आपको दिखा लेना है। इसके बाद अब इधर की हम बात कर रहे थे तो ये तो आपका सेम एंट्री हो जाएगा। यहां पर जो दूसरा एंट्री आप करेंगे रिसिप्ट का, उसमें आप लिखेंगे, क्योंकि यहां पर Calls in Arrear अकाउंट खोला गया है, Calls in Arrear account maintained है, तो bank account debit calls in arrear account debit to share allotment account. अब यहां पर आप अलॉटमेंट के सामने, जैसे कि मैंने आपको बताया कि तीन लाख तीन लाख यहां हुआ और यहां पे दो पचासी दो पचासी लिख दिया, लेकिन इसमें क्या होगा, तीन लाख तीन लाख तो करेंगे, लेकिन यहां पर दो पचासी आएगा पंद्रह हजार Calls in Arrear में जाएगा और तीन लाख ही अलॉटमेंट के सामने जाएगा। इससे क्या होगा, अलॉटमेंट का अकाउंट जो है हमारा वो क्लोज हो जाएगा। यहां पे अलॉटमेंट का अकाउंट क्लोज नहीं होगा। अगर आप अकाउंट बनाने पे आएंगे, अगर मान लीजिए आप शेयर अलॉटमेंट का अकाउंट बना लेते हैं तो क्या होगा, इसको जब लिखेंगे तो डेबिट में तो टू शेयर कैपिटल तीन लाख आ जाएगा और क्रेडिट में आपको बैंक से दो पचासी आएगा। इस वाले केस में दो पचासी इधर, तीन लाख इधर, तो क्या हुआ, पंद्रह हजार का बैलेंस बच रहा है, तो शेयर अलॉटमेंट अकाउंट हमारा क्लोज नहीं हुआ। लेकिन जैसे ही इस तरफ आएंगे तो ये तो दो तीन लाख आ गया, इधर भी दो पचासी और पंद्रह का बाई Calls in Arrear पंद्रह हजार, तो इधर भी तीन लाख हो गया, इधर भी तीन लाख हो गया, शेयर अलॉटमेंट का अकाउंट क्लोज हो जाएगा और केवल Calls in Arrear account खुला रह जाएगा। ठीक है, तो यहां पर Calls in Arrear account खुला रह जाएगा, अलॉटमेंट अकाउंट क्लोज हो गया। ठीक है, तो इस तरह से हम Calls in Arrear की एंट्री करते हैं। अब इसके बाद बात आती है कि Calls in Arrear पे ब्याज की भी एंट्री आती है। अब interest on Calls in Arrear जो है वो सीबीएसई में सिलेबस में नहीं है, बट जो स्टेट बोर्ड्स हैं उसमें सिलेबस में आ जाते हैं, तो उसकी भी एंट्री आपको करनी पड़ सकती है। आपको हो सकता है कि आपको interest on Calls in Arrear के बारे में पूछ दे, तो हम उसकी भी एंट्री जान लेते हैं और फिर एक क्वेश्चन करेंगे जिससे हमको Calls in Arrear ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाए। तो interest on Calls in Arrear की एंट्री क्या होगी? इंटरेस्ट कंपनी के लिए इनकम है, क्योंकि पैसा बाकी मेरा किसके पास है, शेयर होल्डर के पास, तो शेयर होल्डर ही ब्याज चुकाएगा किसको, कंपनी को, और कंपनी के लिए यह फायदा है। तो यहां पे एंट्री हो जाती है share holder account debit to interest on Calls in Arrear, इस तरह से आप एंट्री कर देंगे। ठीक है, अब इसका पेमेंट जो होगा वो ऑब्वियसली शेयर होल्डर से हम कॉल के पैसे के साथ ले लेंगे, तो यहां पर हम लिख सकते हैं bank account debit to share holder. अब यहां पर हमने interest on Calls in Arrear जो है वो शेयर होल्डर के अकाउंट में डाल दिया कि शेयर होल्डर से वो पैसा हमको लेना है, interest on Calls in Arrear मेरे लिए इनकम है तो क्रेडिट में चला गया। ठीक है, अब यहां पर हमने शेयर होल्डर के पास डाल दिया है तो उससे पैसा ले लेंगे, तो पैसा जब मिलेगा फॉर रिसिप्ट कह लीजिए आप, तो bank account debit to share holder account लिख देंगे, और उसके बाद अब ये जो interest on Calls in Arrear है ये एक नॉमिनल अकाउंट है, तो नॉमिनल अकाउंट है तो आपको इसको राइट ऑफ करना होगा, ट्रांसफर करना होगा Transfer to statement of profit and loss, statement of profit and loss. तो क्या एंट्री हो जाएगा? Interest on calls in arrear account debit, interest on calls in arrear account debit to statement of profit and loss account. ठीक है, तो ये एंट्री हो जाएगा आपका इंटरेस्ट का। कौन से इंटरेस्ट का? तो interest on calls in arrear का। अब इसके बाद बात करते हैं एक क्वेश्चन की, जिससे हमको ये और बेहतर तरीके से समझ में आ जाए। तो ये है आपका question. A limited is registered with 12,500 shares of rupees 10 each and issued 10,000 equity shares which is fully subscribed. ठीक है, तो कहने का मतलब है कि ए लिमिटेड 12,500 शेयर्स के साथ रजिस्टर्ड था। ये जो 12,500 का शेयर है उसका दाम 10 रुपया है, यानी कि एक लाख पच्चीस हजार रुपया उसका ऑथोराइज्ड कैपिटल है, मैक्सिमम कैपिटल है। उसमें से उसने 10,000 शेयर्स इशू कर दिए, 10,000 शेयर इशू किए और वो फुल्ली सब्सक्राइब हो गया, यानी कि सभी के लिए एप्लीकेशन हमको आ गए। ठीक है, अब उसमें पैसे कैसे देने हैं ये है, तो एप्लीकेशन पे 3 रुपया देना है, अलॉटमेंट पे 5 रुपया, फर्स्ट कॉल पे 2 रुपया देना है। तो 10 रुपये का शेयर है, उसमें 3 रुपया हमको एप्लीकेशन पे देना है, 5 रुपये हमको अलॉटमेंट पे है, फर्स्ट कॉल पे है 2 रुपया। तो ये जो पैसे हैं इस तरह से हमको मिल जाएंगे। उसके बाद कह रहा है money received on all shares except for allotment money on 1000 shares and first call money on 1500 shares. कह रहा है कि 1000 शेयर्स पे हमको अलॉटमेंट का पैसा नहीं मिला है और 1500 शेयर्स पे हमको फर्स्ट कॉल का पैसा नहीं मिला है, तो हमको Journal Entry करना है। तो अगर Journal Entry बनाने पे जब हम आएंगे तो सबसे पहले एप्लीकेशन रिसीव्ड का एंट्री करेंगे, जो कि होता है bank account debit to equity share application account. अब यहां पर इक्विटी शेयर दिया हुआ है, इसीलिए सभी शेयर के आगे आपको इक्विटी लगाना जरूरी है। तो जितनी भी एंट्री करेंगे उसमें इक्विटी जरूर लगाइएगा, वो ज़्यादा सही रहेगा। अब इसमें 10,000 शेयर पे 3 रुपए के हिसाब से हमको मिला है, तो 30,000 रुपया हमको मिल गया। और एप्लीकेशन पे Calls in Arrear नहीं होता है, इसीलिए यहाँ पे हमको कुछ भी नहीं करना है। नरेशन आप लिख सकते हैं, कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। तो यहाँ पे equity share application account debit to equity share capital account.
तीस हजार, तीस हजार, तो इसमें अमाउंट कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, सेम है। तीसरी एंट्री में आपको ड्यू वाला करवाना है अलॉटमेंट, और Calls in Arrear की एंट्री ड्यू के साथ नहीं होती है, तो अलॉटमेंट की भी पूरी राशि की एंट्री करेंगे ड्यू वाले एंट्री के साथ। तो यहां पे हो जाएगा share allotment account debit to share capital account, और उसके बाद bank account debit to share allotment account. अब इस पे हमने मांगा था पांच रुपया दस हजार शेयर पे, तो पचास हजार मांगा होगा, लेकिन वो कह रहा है कि एक हजार शेयर पे allotment money on one thousand shares जो है वो हमको नहीं मिला है, तो इसमें एक हजार शेयर पे पांच के हिसाब से पांच हजार रुपया हमको नहीं मिला, तो पचास हजार में मात्र पैंतालीस हजार मिला, पांच हजार हमको नहीं मिला। उसके बाद फिर फर्स्ट कॉल का ड्यू कराएंगे, तो share first call account debit to share capital account, ये ड्यू हमने करवा लिया। अब कितना पैसा मांगा है, तो दस हजार शेयर पे दो रुपए के हिसाब से बीस हजार रुपया मांगा, और इसमें हमको पंद्रह सौ शेयर पे पैसा नहीं मिला। ये कह रहा है कॉल मनी ऑन फिफ्टीन हंड्रेड शेयर्स, तो bank account debit to share first call account, कितना पंद्रह सौ शेयर पे हमको नहीं मिला है, तो पंद्रह शेयर पे दो रुपए के हिसाब से तीन हजार रुपया नहीं मिला, तो बीस हजार में से तीन हजार हटा के सत्रह हजार हमको मिल गया। तो ये तो है आपको पहली विधि का क्वेश्चन। अब इसमें एक चीज ध्यान रखने वाली है कि हमको अलॉटमेंट पे एक हजार शेयर पे नहीं मिला था, ठीक है, और फर्स्ट कॉल पे पंद्रह सौ नहीं मिला, तो ऐसा नहीं कि पच्चीस सौ हो गए, एक हजार जो अलॉटमेंट पर नहीं मिला था वो हमारा फर्स्ट कॉल पे भी होगा। जब स्पेशली अलग-अलग नाम दिए रहते हैं तब आपको टोटल पच्चीस सौ लेना है, लेकिन यहाँ पे अलग-अलग नाम नहीं है। वो कह रहा है कि एक हजार अलॉटमेंट पे नहीं मिला और पंद्रह सौ फर्स्ट कॉल पे नहीं मिला, तो उस पंद्रह सौ में एक हजार अलॉटमेंट वाला भी शामिल है, तो अतिरिक्त केवल पाँच सौ ही मि-, नहीं मिला हमको फर्स्ट कॉल पे। अलॉटमेंट पे एक हजार, फर्स्ट कॉल पे एक हजार वही है, ठीक है, और पाँच सौ एडिशनल है, तो टोटल हो गए पंद्रह सौ। तो ये नहीं है कि दोनों जोड़ देना, वही होता कि राम ने अलॉटमेंट पे एक हजार नहीं चुकाया और देता मोहन ने फर्स्ट कॉल पे 1500 नहीं चुकाया, तब टोटल आप फर्स्ट कॉल पे 2500 की एंट्री करते, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है, तो इसीलिए 1000 जो अलॉटमेंट वाला है वही फर्स्ट कॉल पे भी हो गया। तो ये है आपका पहला विधि जो है जिसमें Calls in Arrear अकाउंट नहीं खोला जाता है। अब अगर खोला जाता तो एंट्री बदल जाता, ठीक है। यहाँ पे नहीं खोला गया तो हमने क्या किया, पचास हजार था और जो रिसिप्ट वाला एंट्री उसमें सीधे कम करके दिखा दिया, यहाँ पे 50 का 45 हो गया, यहाँ पे 20 का 17 हो गया। लेकिन अगर Calls in Arrear अकाउंट खोलना होता तो हम यहाँ bank account debit calls in arrear account debit लिख देते और यहाँ पर 5000 लिखते और यहाँ पर 50,000 लिखते। उसी तरह यहाँ पर भी हम Calls in Arrear कर देते और यहाँ पर 3000 लिख देते और फर्स्ट कॉल के सामने 20,000 हो जाता। तो इस तरह से आपका दूसरे विधि से भी क्वेश्चन बन जाएगा। तो ये है Calls in Arrear. अब इसके बाद हम जान लेते हैं Calls in Advance के बारे में। तो Calls in Advance, अब इसका क्या मतलब हो गया? तो इसका मतलब ये है कि जब कोई अंशधारी किसी एक याचना पर आगे की याचना जो भी मांगी भी नहीं गई है उसका पैसा भी चुका दिया। आपने एडवांस का मतलब समझा होगा कि जैसे अभी फरवरी चल रहा है, ठीक है, और हमको रेंट लेना है किसी से, अब रेंट लेना है या ट्यूशन फी लेना है फरवरी का, और कोई स्टूडेंट हमको मार्च और अप्रैल दोनों का फी चुका देता है, ठीक है, तो ये मेरे लिए अभी इनकम नहीं है, ये मेरे लिए दायित्व तो है, लायबिलिटी है। क्यों? क्योंकि अभी मार्च अप्रैल नहीं आया है और मैंने उसको मार्च अप्रैल के लिए कुछ भी नहीं पढ़ाया है, ठीक है। तो अगर वो पैसा मुझे चुका देता है मार्च अप्रैल का तो वो मेरे लिए एडवांस होगा। तो उसी तरह यहाँ पे भी अगर कोई शेयर होल्डर एप्लीकेशन के साथ अलॉटमेंट का, फर्स्ट कॉल का, फाइनल कॉल का, या अलॉटमेंट के साथ फर्स्ट कॉल का, फाइनल कॉल का, या फर्स्ट कॉल के साथ फाइनल कॉल का पैसा चुका देता है तो ये Calls in Advance कहलाते हैं। हाँ, यहां पर एक बात ध्यान रखने वाली ये है कि Calls in Advance कभी भी अंतिम याचना पर नहीं होगा, क्योंकि अंतिम याचना के बाद किस लिए पैसा देगा वो? अंतिम याचना मतलब आखिरी है, काम खत्म, उसके बाद उसको पैसा देना ही नहीं, तो एडवांस किस चीज के लिए देगा? तो इसीलिए अंतिम याचना पर Calls in Advance नहीं होता है। आपको ध्यान रखना है कि एप्लीकेशन पे Calls in Arrear नहीं होता है और फाइनल कॉल पे Calls in Advance नहीं होता है, ठीक है। तो Calls in Advance की एंट्री क्या होगी? तो एंट्री के लिए जब हम बात करेंगे तो जब हमको मिलेगा अब Calls in Advance हमको एप्लीकेशन पे मिल सकता है, अलॉटमेंट पे मिल सकता है और फर्स्ट कॉल पे मिल सकता है, और ये मेरे लिए लायबिलिटी है, ठीक है। तो इसको आप कहां दिखाएंगे, तो पहले तो एंट्री हमेशा रिसिप्ट वाले एंट्री के साथ में होगा। Bank account debit to share application account, allotment भी हो सकता है और फर्स्ट कॉल भी हो सकता है, ठीक है। अगर फर्स्ट कॉल अंतिम कॉल है तो इस पे भी एडवांस नहीं होगा, तो ये तीनों में से कोई हो सकते हैं, और साथ में टू Calls in Advance. तो Calls in Advance जब मिला तो हम ये एंट्री करेंगे, उसके बाद इसको for adjustment of Calls in Advance, यानी कि अब हमको पैसा एडजस्ट भी तो करना पड़ेगा। एप्लीकेशन पे मिला तो अलॉटमेंट के लिए मिला तो अलॉटमेंट पे एडजस्ट करना पड़ेगा, अलॉटमेंट पे मिला तो अगर फर्स्ट कॉल के लिए मिला तो फर्स्ट कॉल पे एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, उसी तरह अगर फर्स्ट कॉल पे मिला तो फाइनल कॉल पे एडजस्ट करना होगा, तो एडजस्ट भी करना पड़ेगा, वो भी हमारा बैंक वाले एंट्री के साथ ही होगा। तो बैंक अकाउंट डेबिट, अब एडजस्ट कर रहे हैं मतलब लायबिलिटी को हम खत्म कर रहे हैं। अब खत्म कर रहे हैं तो यहां पर लिखेंगे Calls in Advance को डेबिट में, वहां पर लायबिलिटी बन रहा था तो इसीलिए क्रेडिट में लिखे थे, यहां पर लायबिलिटी खत्म हो रहा है तो इसीलिए डेबिट में लिख रहे हैं। और टू शेयर अलॉटमेंट पे हो सकता है एडजस्ट अगर एप्लीकेशन पे मिला हो तो, फर्स्ट कॉल पे हो सकता है एडजस्ट और फाइनल कॉल पे भी हो सकता है एडजस्ट। मिलेगा नहीं फाइनल कॉल पे, लेकिन एडजस्ट हो सकता है फाइनल कॉल पे। तो इस तरह से आप Calls in Advance की भी एंट्री कर दे सकते हैं, ठीक है। अब अगर आपको इस पूरे कॉन्सेप्ट में कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में, Facebook पे, Instagram पे या हमारे Telegram चैनल पे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, पेज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। धन्यवाद।